एलो गाइस वेलकम बैक तो माई चैनल होप यू गाइस अद्व गूड तो आज ना एकदम सीटिंग से चालो कर रहे है क्योंकि आज बहुत भूप लग चुगा है क्योंकि दो फेर के विशाम धलने वाला है और अभी मैं लांच कर रहा हूं समझ रहे हो ना अभी मैं लांच लेके बैठ चुका हूं मैं और कुछ दिनों पहले मेरे एक फ्रेंड ने कहा था कि टाइम पस्ट करके बहुत अचा बिर्यानी का दुकान है तो वहां से बिर्यानी करने के लिए तो आज लेके आ गया टाइम पस्ट का बिर्यानी देखते हैं खाके योलो योलो हलका सा का हूँए मैं थेखते हूए थे खंडा और में ठीक्तित आगे कि देखो एक आलू दिया है आधे वाज cani oi saada भूda नहीं होता है यह को सी हेसे धालाइफ carving फ्लेबर नहीं होता है यह वैसी लीक्स टाइल में उर्जेञान। यह होता है एकदम नाइट बिर्यानी होता है यह होती जादा लाइट बीद्रेंज है टीज आपको कि देखो कि वेली दिख रहा होगा बट उतना भी नहीं होता है और मसाला एकदम कम होता है मसला होता ही नहीं है यह देखो एकदम वाइट और योलो राइस ही मिक्स्ट हो वह वह है तो उतना भी जादा मसला दर भी नहीं होता है को दो तरब के भी रहा गंए असलमन को क्लक西 बें चलता है यह होता है इस ट्राइब का जो एकदम मैं आता होता है और दूसरा ओता है म्शारवाला जो मेरा के वरिए अधिये देखो अच्छा यह लोग माटन का जो चर्वी होता है नहीं यह दो चर्वी देते हैं ठंडा हो गया है न तो चम गया है पुरा चर्वी काते हैं फिर दूई चलो अधिये थंडा हो और अधिये दूधा है नहीं लगड़ा है अधिये अधियों तो बढ़िया नहीं लगड़ा है अचा आलू दूरा खागे दिखते हैं अलू कि अधिशन और मीठा है बट कि अधिशा तक लूब नहीं दग रहा हुआ है खिर्फ कालर देकर साइद पॉयल करके दखती है भाइए अग्ण से फटल नहीं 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 और भी टानेंगे मसला बात ही चोड़ तो बिर्यानी में राइस में बिर्यानी मस्ला नहीं तो बहुत ही जादा लाइट बिर्यानी है इतना भी लाइट बिर्यानी मुझे पसंद नहीं है लाइट बिर्यानी होता है ठीक है बढ़ यह तूमच है तूमच लाइट बिर्यानी है जब मैं चावल को चबा रहा हूं तो एकदम आसानी से मैं नहीं नहीं पा रहा हूं थोरा करे में अटक रहा है राइस समझें ना अच्छा इसका प्राइज में बदाजेता हूं यह मटन बिर्यानी मैंने लिया है मटन बिर्यानी का 175 करके नाम है और चिकन है चिकन का साइड 155 करके नाम है यह नहीं है अपना ठीक से कि बिर्यानी मुझे ठीठ ठाक सा लगा कि खा सकते हो गरम गरम होता तो साइद और भी अच्छा लगता अभी तो कि अधियों कि अधियों कि मैं ने मतन भी डिया और किया है और इन्हों ने चिकन का अड़ी दिया है फ्री में अधियों कोई बार नहीं अब मतन को देखते हैं इस अधियों मतन को अच्छा सीना वाला पीस दिया है अच्छा लगता है यह पीस कि तो अधियों मतन के साथ कर्वी खाकर देखते हैं कि अधियों कि अदम के सुआ है अधियों का अजय को आगा है यह जां है यह जा कर यह जादा है को अ अ कि अच्छा जब में खा रहा हूं जब मुऊंबे मटन का फलेबर आ रहा है लूप एसा स्मेल नहीं आ रहा था या और मटन थोड़ासा चूई है मतलब एकडम सॉफ जैसा होता है अश्क भी नहीं है यह देखा और से चूई-चूई है भड़ा इंकर सेख़ने यह वासा मतले में चवाना परड़ाई मतन को और जाधा कुक करना था नोगो एक इने को चड़ी अच़्यां का गाने में मजाता है मतन का कि लोड़ कि बढ़ को मैं बाल बाल कि अँड़ कि बाल यप गला यद्टा मीश लाघ अपला यदा है पोला यदा यदार मीश इए कि और एक लेते हैं फिर मेरे चीकेन चाप भी ले ले आया है ले पर ब्रक्राइब में से अच्छा लग रहा दा चीकेन चाप बहुत दिनों बाद ऐसा चिकेन ज़ाकल मैंने देखा तो आलू राई सब्सक्राइब सब्सक्राइब हुआ हुआ अब तो नहीं लेगा मिट प्रिया निक टीक है प्राइस पॉइंट की सबसे मैं कह सकता हूं अच्छा है आने लाएके और अगर तुम सिर्फ इनका आलू बिर्यानी लो ना आलू बिर्यानी 55 रुपीज करके है जो मुझे काफी बहुति लगा क्योंकि अभी सब जगा पर मिनिममं 60 रुपीज तो है और जाधा तर जगा जाधा तर जगा 70 रुपीज करके है तो इस पॉइंट से आलू बिर्यानी इनका खा सकते हो तुम लोग अगर भूग लगा है तो आलू बिर्यानी इनका चल जाएगा कि मोटन का हाला देव अब नासा नहीं कि बहुत देश से रखा हुआ है शायद मैं कि दो या देर वजे की करेव कि वान थर्टी पीम की तू पीम मैंने इसे लेके आया कि बट कि बहुत जल्दी ठंडा हो गया थे ठंड भी बड़ा है और माटन का क्वालेडी मुझे ना भी इंपरेसिव नहीं लेगा कि यह चलो इसके बाद चिकें चापके जाते हैं हां शी और शी और शीओ कि अगे यह भी चलेगा कि चीकें चापने लोगा तो अगे देखो अधिक को एसा यह पीज दिया है लोग ने यह शायद थाई वाला पीस है लेक पीज मुझे नहीं मिला लेक पीज उनसे पूछा था उन्हें वाला लेक पीज सब खातम हो गया तो यह वाला पीज मिला है बहुत ज्यादा चीकेन है इसमें यह जो थोड़ा सा ट्राइब करके देखते हैं चीकन चाप वैसे ही कि थाई वाला पाथ है फिर भी बहुत ज़्यादा चबाना पड़ा है इस बीबाइट इस बीबेट लेंटे के देखते हैं इस बीबब आप अच्छा है जाब बहुत अच्छा लगा मुझे चिकन दोड़ा हाद हो हाड है बट अच्छा लग रहा है खाने में इस जिकन चाप है बट हड़ी है हड़ी वाला ही जाधा पीज दिए दिया मैंने सॉलीड पीज दिने से भी मना किया था तो ग्रेवी के साथ थोड़ा राइस देके खाके देखते है कि अग्रेवी एक नमबर है दो थीक है बहुत जादा थीग ग्रेवी यह देखो देख पाऊगे शायद और वाइल भी बहुत जादा यहाँ पर है अब बहुत टेस्टी है सच में बहुत टेस्टी है इनका चिकन चाप कि यह यह इस रेस्टोरेंट पर जाओ तो एक आलू भी रहनी लेने ना एक चिकन चाप लेने ना बहुत अड़ाब से हो जाएका तुम्हाइब कि अगर शायद में गरम गरम अलब पिरियानी पुरा खाता वह बैटके तो शायद मुझे मटन शायद अच्छा लगता पता नहीं क्योंकि यह ठंदा हो चुका है पुरा तो पता नहीं बोल नहीं सकता अगर प्रेंट शीजन चाप बहुत पर यार एक चिकेन चाप और आलू के साथ एक लास्ट बाइट तुम लग उसे थोड़ी दिर बात बत करूंगा इस अपाधम कड़ गए तुरा सब्सक्राइब लेते हैं कि अजब कर देखो ना इंतम वाइली वाइली तम रीज ग्रेवी यह सब्सक्राइब भई अच्छा लगता है खाने में खातो खाएंगे तो इतना एक दिन आपते में अब यह देखो यह होगा आलू मातान चिकेन थोड़ासा वे आजा आजा भाई थोड़ासा प्यास एक बारा बाइट यह देखो बिग बाइट गो फोर दा बिग बाइट बश गब ब को कि अङके पड दोड़ी कुई हादा स्क्राइब चोर बढू हम च्सक्राइब ऑईफ च्पटाइब हमेर बग़ीस के मिलाउंगेक भीस जए है ट्रवाना पुटाएंगर이breaking ahh कि अगज चाप एक नमड़े बाई एक नमड़ तब जाके उनका चाप खाओ मजा आएगा सब इंफोर्मेशन दूंगा मैं कि अजय को बोल्डव जाके खाओ जाके खाओ जाना का है भाई वह तो नहीं बोला बोलूगा भूग बहुत जाजा लगा था तो इसलिए तो जागी बग बगवे टाइम नहीं हो इसकते हैं कि शिदा खाने से स्टार्ट करते हैं हुग करते हैं यह भी थूरा अपर मुझे द्यान देना है कि जब एडिट कर रो था ना तो मैंने देखा कि वीडियो गमें जो दूकान का इंफोर्मेशन है वह मैं देना भूल गया हूँ मतलब उसका अलग से कोई clip shoot नहीं किया हुआ है तो मैं ऐसे आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि दुकान कहा पर है बहुत अच्छा दुकान है आप जाके भी खा सकते हो आप डाइनिंग कैपसिडी भी है तो वे जगा है हमारा सोतपुर में जो दादा बहुदी है आप लोग ज़्यादा तर लोग पैचान दी होगे जो सोत्पुर में जो दादा बहुदी का आउटलेट है उसके ठीक ऑपोसिट साइड में जो गली जाता है सेंजी वे स्कूल के तरफ उसमें जाके ही आप जैसे उस गली में इंटर करोगे आपको खुश्बू आ जाएगा तो मिल गया आप लोग को इंफोर्मेशन की कैसे जाना है का जाना है तो देखो अब बात कुछ ऐसा है कि उनका जो मतन है न तो उसको प्रॉपर्ली जो मैंने खाया बहुत जाएदा ठंडा होने के बज़े से ऐसा हो रहा था कि खाने में उतना अच्छा नहीं लग रहा था ठीक है और जब मैं वहाँ पर बिर्यानी लेने गया था न तो उनका जब हाड़ी ऐसे काट रहा था तो उसका घी का बहुत अच्छा स्मेल आ रहा था अब गरम मिला नहीं खाने को तो ठंडा हो गया तो वह स्मेल भी मुझे नहीं आया और बिर्यानी वैसे अच्छा है उसका माटन का माटन मीटान यहां वान एक्टी करके लिया था और जाला बड़ा पीस भी नहीं था इतना छोटा सा पीस था इसका उस सबसे पीस भी बड़ा था ठीक है तो ठंडा हो जाने के वादे से अच्छा नहीं लग लाग था बट ड्राइट था बहुत राई था वह मटन मेरी बीवी बोल रही थी कि उसको बिर्याणी अच्छा लगा बाट मुझे उतना जमा नहीं तो यह बात बात की बात है बट चीकें चाप भाई मैंने अभी तक जितने भी जगा का चीकें चाप खाया है ना मैंने डाला वाधिका भी चुक्शा खाकर रका रहा है बट पेस्ट 65 रूपीज करके उनका नाम है अगर लेकपीज दिया तो 70 रूपीज है सिर्फ लेकपीज का बाट बाट चीकेन चाप वह ग्रेवी जो था ना एकदम मतलब बहुत टेस्टी था और बहुत गारा भी था उतना गारा चीकेन चाप ना मिलता नहीं है हर जगा पर तो च चैनल को सब्सक्राइब करके थोड़ा और भी मजा देतो मुझे तो अच्छा लगेगा ठीक है तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में